Hello everyone, welcome to Advay Education, your one-stop learning platform for both JEE and NEET examination. तो बच्चों लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा? डी गुआज रूल के बारे में, जो बेसिकली हमको क्या कहता है, कोई अगर पॉलिनोमियल इक्वेशन है और वहां से अगर आर कंसेक्यूटिव टर्म मिसिंग है तो हम लोग उसके इमेजिनरी रूट्स के बारे में क्या कमेंट कर सकते हैं, ये हमने डी गुआ रूल से देखा, ठीक है। जो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो डिकार्टेस रूल के हेल्प लेके ही उस रूल को फॉर्म किया गया है। उसका मैंने डेरिवेशन भी दिखा, मैंने आपसे ये भी बोला कि वो पूरे यूट्यूब पे आपको फर्स्ट वीडियो मिलेगा जहां पे डी गुआज रूल का डेरिवेशन इतने इजी मैनर में समझाया गया है और उसका जो प्रूफ था वो काफी इंटरेस्टिंग था एज कंपेयर टू अगर मैं बोलूं क्लास 11 का अगर बच्चा उसको पढ़ रहा है तो क्लास 11 के बच्चे के लिए that is a interesting proof, क्योंकि क्लास 9 10 तक बच्चा मैथ्स में क्या ही पढ़ता है, कुछ भी नहीं, सब बेसिक चीजें पढ़ता है। बट क्लास 11 12 में चीजें बदल सी जाती है, उसका अपग्रेडेशन जो होता है वो बहुत ही ज्यादा, मतलब वो लेवल काफी बढ़ जाता है मैथ्स का, या फिजिक्स का बोलो या केमिस्ट्री का बोलो, किसी का भी बोलो। तो ठीक है, बस हमने तो मस्त वे में डील किया। तो आज से क्लास में हम कुछ बेसिक बातें करने वाले हैं, एकदम बहुत ही बेसिक क्लास बात करेंगे हम लोग। जो इंपॉर्टेंट होगा कि अगर आपको एफ ऑफ एक्स एक पॉलिनोमियल इक्वेशन दिया गया है, आप एफ ऑफ एक्स अगर आपको एक पॉलिनोमियल दिया गया, f of x plus h कैसे निकालोगे आप, ये हम देखेंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि फॉर एग्जांपल आपको कोई एक इक्वेशन दिया गया है ना, उसके रूट्स होंगे, लेट्स से उस, वो उसका डिग्री 5 है तो उसका रूट्स कितना होगा, 5 रूट्स होगा। अगर मैं आपको बोलूं कि without even calculating the roots, अगर मैं आपको बोलूं कि let's say alpha beta gamma delta और लैम्डा 5 रूट है, मैं आपको बोलूं alpha to the power 5 plus beta to the power 5 plus gamma to the power 5 plus last तक lambda to the power 5 कितना होगा। तो इसका एक तरीका क्या है कि आप रूट्स को निकाल लो, रूट्स को निकाल के आप वैल्यू पुट करके टू द पावर 5 करके आंसर निकाल लो, ये एक तरीका हो गया। अगर मैं बोलूं दूसरा, अगर ऐसा मैं आपको तरीका बता दूं कि आप sum of kth power of roots निकाल सको, क्या बोला मैंने, sum of kth power of roots आप निकाल सको। तो, तो आज से क्लास में हम लोग बेसिकली यही दो टॉपिक पे बात करने वाले हैं, ठीक है। तो फर्स्ट हम लोग क्या बात करने वाले हैं, अगर आपके पास है ना, अगर मैं बोल रहा हूं आपके पास let's say f of x, ध्यान से देखते रहना, आज का क्लास में हम लोग बहुत ही बेसिक बात करने वाले, वो इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम लोग बात कर लेंगे थोड़ा सा ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इक्वेशन के बारे में, देन हम लोग मूव करेंगे अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे। तो स्टार्टिंग का जो हमारा ये 6 7 8 घंटे जो भी था वो हमने थ्योरी ऑफ इक्वेशन को पहचानना सीखा, उसको अंडरस्टैंड किया। मैं कुछ क्वेश्चन भी करा दूंगा आपको, don't worry. Then we will move to quadratic equation part, फिर हम डिफरेंट डिफरेंट बातें करेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन में, उसका ग्राफ कैसा होता है, लोकेशन ऑफ रूट्स के बारे में बात करेंगे, ढेर सारी डिटेल में बातें करेंगे, डोंट वरी, ओके। तो आज हम लोग बात कर रहे हैं इसके बारे में। लेट्स से मेरे पास एक पॉलिनोमियल इक्वेशन है, मतलब एक पॉलिनोमियल है f of x is equals to a naught x to the power n plus a one x to the power n minus one plus a two x to the power n minus two plus dot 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 कहां तक होता है, प्लस ए एन होता है, ठीक है।
मुझे क्या निकालना है? मुझे निकालना है f of f of x plus h f of x plus h आप कैसे निकालोगे? तो सिंपल सा बात है, आपने एफ, अगर आपने x को x plus h से रिप्लेस किया है तो आप राइट हैंड साइड में भी करोगे, ज़ाहिर सी बात है। तो कितना हो जाएगा देखो ये a naught x plus h to the power n plus a one x plus h to the power to the power n minus one है ना? Plus a two x plus h to the power n minus two plus dot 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 plus a n clear हो गया ये बात? अब जो लोग बाइनोमियल पढ़ चुके हैं बच्चे, मैंने तो वैसे पढ़ाया नहीं बाइनोमियल, है ना? जब मैं अगर आपको बाइनोमियल थ्योरम पढ़ा दिया होता तो अब मैं आपको दिखा सकता कि बाइनोमियल एक्सपांशन हम कैसे करते हैं ना? फॉर पॉजिटिव इंटीग्रल इंडेक्स हम लोग कैसे बाइनोमियल एक्सपांशन करते हैं। बट कोई बात नहीं, अगर मैं नहीं भी पढ़ाया हूँ तो अभी मैं लिखा दे रहा हूँ, बट आगे मैं पढ़ाऊँगा तो ऑफकोर्स आपको समझ में आ जाएगा कि क्यों होता है, कैसे होता है। डोंट वरी, बाइनोमियल थ्योरम तो आपका एक चैप्टर है ना, जहाँ पे आप एक्सपांशन वगैरह के बारे में पढ़ते हो, तो उसके बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे, डोंट वरी. यहाँ के लिए मैं बस आपको बेसिक आइडिया दे देता हूँ, देखो ठीक है, यहाँ के लिए बेसिक आइडिया दे देता हूँ, ठीक है। अगर मैं आपको बोलूं यहाँ पे कि देखो <coughs> x plus a to the power n, ये पता है क्या होता है? N C zero x to the power n a to the power zero, clear, plus n C one x to the power n minus one, एक पावर घटेगा, ए में एक पावर ऐड होगा, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा आपका? Plus n C two x to the power n minus two, n में टू, एक्स में दो पावर घटा और ए में दो पावर आ गया, plus dot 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 dot, last term क्या हो जाएगा? N C n x to the power zero a to the power n. ये होता है आपका expansion, binomial expansion for positive integral index of x plus a to the power n का होता है, ठीक है, डन, क्लियर। अगर माइनस होता तो ऑल्टरनेट प्लस माइनस साइन आपको देखने को मिलता, ठीक है। चलो ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे, अभी माइनस के बारे में बात नहीं करता हूँ, ठीक है। अब अगर मैं बोलूँ इसको, मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो is equals to summation r equals to zero to n n C r x to the power n minus r a to the power r, ठीक है। ये होता है आपका formula for this expansion, clear, expansion, ठीक है। जब मैं बाइनोमियल थ्योरम आपको पढ़ाऊँगा तो मैं दिखाऊँगा ये कैसे आता है, डोंट वरी, डोंट एकदम वरी करने की जरूरत नहीं है। जब मैं बाइनोमियल थ्योरम आपको पढ़ाऊँगा तो मैं आपको दिखाऊँगा कि ये कहाँ से आता है और कैसे इसका आइडिया है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोलूं कि आपको पता है ये x प्लस टू होता है, है ना, आपको पता है ये x प्लस टू होता है, तो आप क्या कैलकुलेट कर सकते हो, x प्लस टू स्क्वायर, है ना। कैसे कैलकुलेट करोगे, x प्लस टू, और कैसे कैलकुलेट करोगे, x प्लस टू। अगर मैं बोलूं कि x plus two whole cube, तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे, x plus two into x plus two whole square x plus two whole square यहाँ से आप पुट कर दोगे और आप सिंप्लीफाई करोगे। तो जब आप इस तरीके से जाते रहोगे तो अल्टीमेटली आपको क्या मिलेगा? X plus two to the power n आप निकाल सकते हो ना। आपने x plus two to the power one निकाला, ठीक है? फिर आपने टू निकाला, फिर आपने थ्री निकाला। ऐसे डॉट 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 करते करते आप कहाँ निकालोगे? एन पावर निकालोगे। उसी को जनरलाइज करके ऐसा फॉर्मूला डिराइव होता है, वो मैं बाइनोमियल थ्योरम में दिखाऊँगा। अभी के लिए बस आपको ये जानना है कि इसका वैल्यू ये होता है, बस इतना जानना है आपको, ठीक है? इसका वैल्यू ये होता है, बस इतना जानना है, ठीक है? चलो। तो मैं अगर नेक्स्ट बात करूँ तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ देखो I can write it as what c है ना? अगर मैं इसको लिखूं तो is equals to a naught हो जाएगा। इसको मैं लिखता हूँ तो क्या हो जाएगा देखो, ये हो जाएगा x plus h to the power n मतलब एन सी ज़ीरो है ना? X to the power n h to the power zero plus n c one x to the power n minus one h to the power one plus dot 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 है ना? इस तरीके से आएगा। लास्ट में क्या हो जाएगा? N c n x to the power zero h to the power n clear हो गया? ये फ़र्स्ट वाला पार्ट मैंने लिख लिया, ठीक है? अब नेक्स्ट इसके बारे में बात करता हूँ। ये क्या है देखो आपका? प्लस ए वन है ना? और ये क्या है? X plus h to the power n minus one तो जहाँ जहाँ n है, हम लोग n माइनस वन से रिप्लेस कर देंगे। तो ये कितना हो जाएगा? X plus h to the power n minus one n minus one c zero कहाँ से? X to the power n minus one h to the power zero plus n minus one c one x to the power n minus two h to the power one plus dot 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 कहाँ तक आएगा? Plus n minus c n minus one और ये कितना हो जाएगा आपका? X to the power यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे एन माइनस वन है है कि नहीं? देखो, यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे एन माइनस वन यहाँ पे ज़ीरो है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका देखो n minus one minus zero तो यहाँ पे कितना हो जाएगा? N minus one minus n minus one मतलब ज़ीरो और एच कितना हो जाएगा? N minus one like this ठीक है? एन माइनस वन क्लियर हो गया? डन तो इसको मैं थोड़ा सा इधर ले आता हूँ। इसको मैं थोड़ा सा इधर ले आता हूँ। ठीक है? डन क्लियर हो गया? <coughs> इसी को आप लिखे ऐसे करके। फिर आपका नेक्स्ट क्या आएगा देखो? नेक्स्ट पहले आपने इसको ब्रेक किया, ठीक है? फिर आपने इसको ब्रेक किया, फिर आप इसको ब्रेक करोगे, है ना? लाइकवाइज आप इस तरीके से लिखते जाओगे, ठीक है? फिर आपको क्या मिल जाएगा देखो? प्लस प्लस क्या मिलेगा आपको? ए टू इंटू समथिंग आएगा यहाँ पे, है ना? प्लस करते करते लास्ट में आपको क्या मिल जाएगा? ए एन है ना? तो मैं पूरा लिखा नहीं रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है? इस तरीके से आप पूरा इसको इवालुएट कर सकते हो। क्लियर हो गया? ओके चलो। अगर ये क्लियर हो गया आपके पास, अगर ये क्लियर हो गया आपके पास तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ देखो। ये एन सी ज़ीरो का वैल्यू कितना होता है? मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ, देखो ध्यान से देख लो इस चीज़ को। अब आता है यहाँ पे परमुटेशन कॉम्बिनेशन का कंसेप्ट मतलब परमुटेशन नहीं कॉम्बिनेशन यूज़ हो रहा है। कॉम्बिनेशन कैसे लिखते हैं ध्यान से देखो। अगर मैं आपको बोलूँ कि एनसीआर है, इसको बोलते हैं एनसीआर ठीक है? ये होता है आपका कॉम्बिनेशन। इसका फॉर्मूला क्या है? N factorial by r factorial into n minus r factorial, ठीक है? ये क्यों आया, कैसे आया, ये मैं बताऊँगा परमुटेशन कॉम्बिनेशन में, यहाँ पे नहीं बताऊँगा। यहाँ पे बस आपको जानना है कि ये फॉर्मूला होता है। क्लियर हो गया? अब अगर मैं इसकी बात करूँ, लेट्स से अगर मैं बात करूँ कि एन सी ज़ीरो कैसे निकालोगे, देखो एन सी ज़ीरो क्या लिखोगे आप? N factorial by zero factorial into n minus zero factorial, ठीक है? तो ये कितना हो गया देखो, n factorial by zero factorial one होता है, याद रखना, zero factorial is equal to one. दिखाऊँगा मैं, प्रूफ भी कर दूँगा, डोंट वरी। जब मैं परमुटेशन कॉम्बिनेशन पढ़ाऊँगा मैं प्रूफ भी करके दिखा दूँगा कैसे जीरो फैक्टोरियल वन होता है, ठीक है? तो ये एन फैक्टोरियल हो गया, ये वन हो गया, और ये एन माइनस जीरो फैक्टोरियल मतलब एन फैक्टोरियल, तो अल्टीमेटली कितना हो गया, वन हो गया। देखो तो एन सी जीरो का वैल्यू कितना आ गया आपका, वन आ गया। अगर मैं एन सी वन निकालू, एन सी वन, तो एन सी वन कैसे निकालोगे, देखो n factorial by one factorial into n minus one factorial, ठीक है? एन फैक्टोरियल को आप लिख सकते हो n into n minus one factorial. N factorial को आप क्या लिख सकते हो, n into n minus one factorial divided by one factorial का वैल्यू भी क्या होता है, वन होता है। देखो वन फैक्टोरियल का वैल्यू भी कितना होता है, वन ही होता है, ठीक है? तो ये कितना हो जाएगा, एन माइनस वन फैक्टोरियल। ये और ये कैंसिल हो गया, बचा क्या एन, तो एन सी वन का वैल्यू कितना हो गया आपका एन। लाइकवाइज आप सब चीज का वैल्यू निकाल सकते हो। इन जनरल अगर मैं बोलूं एन फैक्टोरियल क्या होता है, n factorial is equal to n into n minus one into n minus two into dot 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 three into two into one. समझ रहे हो? एन फैक्टोरियल का मतलब होता है कि एन के बाद एक घटाओ, फिर एक घटाओ, फिर एक घटाओ, करते करते वन तक चले जाओ। जस्ट लाइक अगर मैं बोलूं कि सेवन फैक्टोरियल, सिक्स फैक्टोरियल कितना होता है, तो आप बोलोगे सिक्स फैक्टोरियल होता है six into five into four into three into two into one. क्यों होता है, कैसे होता है, ये सब आपका आएगा परमुटेशन कॉम्बिनेशन में, डिटेल में बात करता हूं मैं, डोंट वरी। फॉर्मूला कैसे बना, क्यों बना, क्यों जीरो फैक्टोरियल आपका वन होता है, क्यों जीरो नहीं होता है, सब बताऊँगा, डोंट वरी। बट यहाँ पे नहीं ना, ये चैप्टर उसके साथ डील ही नहीं करता, थ्योरी ऑफ इक्वेशन है, जबरदस्ती का यहाँ पे मैं परमुटेशन कॉम्बिनेशन आगे क्या करूँगा बताओ, जबरदस्ती तो कोई मीनिंग नहीं बनता है, इसलिए बस आपको यहाँ तक ये समझना था, ठीक है। अब मैं सबको हटा रहा हूँ, आप नोट कर लिए होगे, मैं सबको हटा रहा हूँ, ठीक है। चलो सब रिमूव करता हूं मैं यहाँ से। अब जो मैं नेक्स्ट बात करने वाला हूं यहाँ पे, है ना, अब जो मैं नेक्स्ट बात करने वाला हूं, ठीक है, अगर मैं बोलूं, अगर आप इसको पूरा ब्रेक कर दोगे ना, अगर आप पूरा ब्रेक कर दोगे, फिर आप क्या करोगे, arranging arranging the terms terms in, देखो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, एच दिख रहा है, h to the power zero दिख रहा है, h to the power one दिख रहा है, h to the power two होगा यहाँ पे, यहाँ पे देखो h to the power zero है, h to the power one है, h to the power two होगा, है ना। तो हर जगह पे आपको ऐसे टर्म्स दिख रहे हैं, यहाँ पे h to the power n minus one है, यहाँ पे h to the power n minus two दिखेगा आपको, इस तरीके से आपको हर टर्म दिख रहा है। तो arranging the terms in ascending powers of h, ascending powers of h. क्या किया मैंने? अब जो मैंने ये ब्रेक किया उसको मैंने असेंडिंग पावर ऑफ h में मैंने लिख दिया, ठीक है। तो पता है आपको क्या मिलेगा आपको, f of x plus h is equals to, आप करके देख लेना आपको यही मिलेगा, ठीक है, a naught x to the power n plus a one x to the power n minus one plus dot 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 plus a n, ठीक है, ये मिलेगा। कैसे मिलेगा आप इसको सिंप्लीफाई करो, मैं यहाँ पे पूरा दिखा नहीं रहा हूं। अरे मेरे भाई अगर लिखने के बाद भी सिंप्लीफाई नहीं कर पा रहे हो तो क्या करोगे जिंदगी में, बोलो। मैंने क्या बोला, ascending the terms in ascending power of h. ये क्या है आपका h to the power zero है, यहाँ पे क्या है आपका h to the power zero है, बट ये तो वन होता है इसलिए मैंने लिखा ही नहीं यहाँ पे, ठीक है। ये आएगा प्लस यहाँ पे आएगा आपका h, ओके, और यहाँ पे पता है आपका क्या आएगा, n a naught x to the power n minus one plus plus n minus one a one, n minus one a one x to the power n minus two plus dot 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 dot, पता है कहां तक आएगा ये, it will come out to be, uh, यहां पर क्या टर्म होगा, a n minus one x to the power a n minus one तक आएगा plus a n minus one, है ना। अब आप बोलोगे कि सर आप कैसे लिख दिए, सर आप याद किए हो क्या? नहीं नहीं नहीं, नहीं, याद नहीं करना है। अगर कोई बच्चा यहाँ पे ड्रॉपर बैच का है या फिर कोई बच्चा यहाँ पे ट्वेल्व का है जो इस वीडियो को देखा है, तो वो समझ रहा होगा कि मैं क्या कर रहा हूँ और इसको मैं कैसे लिखा हूँ। क्योंकि जब आप सीरीज एक्सपांशन पढ़ोगे कैलकुलस में, Taylor series expansion, Maclaurin series expansion, यही तो आप लोग जनरली पढ़ते हो, तो जब मैं आपको पढ़ाऊंगा ना वहां पे तो आपको समझ में आएगा कि ये जो दिख रहा है आपको ये Taylor series expansion of f of x है, है ना, in the neighbourhood of h. तो हम लोग देखेंगे उसके बारे में, डोंट वरी। अगर किसी को कैलकुलस का आइडिया नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा क्या हो रहा है। अगर कैलकुलस का आइडिया होगा तो आप इसको आंख बंद करके लिख सकते हो। ये जो आप पूरा किए हो, अगर किसी को कैलकुलस का आइडिया है तो वो आंख बंद करके इसको लिख सकता है। बट अभी के लिए आप बस अपने कॉपी में नोट करोगे, ज्यादा दिमाग नहीं लगाओगे कि कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, बस अपनी कॉपी में लिखो। देखो मैं बहुत जगह पे ऐसा सिचुएशन आता है जहां पे मैं आपको बोलता हूं कि बेटा आप बस इसको कॉपी में लिख दो, बस लिख दो उसको कॉपी में, जो मैं बोल रहा हूं उसको कॉपी में लिख दो। एक टाइम आएगा जब मैं उस पर्टिकुलर डोमेन को कवर कर लूंगा, डोमेन मतलब उस पर्टिकुलर चैप्टर को जब मैं कवर कर लूंगा, फिर आप ना खुद बोलोगे अच्छा हुआ सर ने वहां पे टाइम वेस्ट नहीं कराया था पढ़ा के। आपको खुद ही समझ में आ जाए, क्योंकि अगर आपने कोई चैप्टर पढ़ा ही नहीं है तो उसका सबसे इजी वाला पार्ट भी आपको टफ लगेगा। क्यों? क्योंकि आपने तो पढ़ा ही नहीं है। समझ रहे हो कि नहीं? तो जब वो चैप्टर पढ़ लोगे तब तो आपको समझ में आ जाएगा ना। और जेईई का एग्जाम देने का मतलब तो ये नहीं ना कि आप एकदम इलेवन में सब कवर कर लिए, ट्वेल्व में सब ट्वेल्व का कवर कर लिए। आप एग्जाम के दो तीन महीने पहले तक सब कवर कर लिए। That should be your objective. समझ में आ रहा है मेरी बात? चलो फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
फिर मुझे ये मिलेगा। उसके बाद पता है मुझे क्या मिलेगा? उसके बाद उसके बाद मुझे मिलेगा प्लस प्लस कंटिन्यू करा रहा हूँ मैं यहाँ पे continue plus h to the power two by two factorial मिलेगा, है ना? एक्चुअल में टू ही मिलेगा बट मैंने टू फैक्टोरियल लिख दिया। यहाँ पे आपको टू मिलता बट मैंने टू फैक्टोरियल लिखा। क्यों? क्योंकि two is equals to two factorial why because two factorial is equals to two into one is equals to two तो यहाँ पे आपको टू मिला होता बट मैं टू फैक्टोरियल लिख रहा हूँ, ठीक है? चलो, मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पे? मैं यहाँ पे क्या कर, चलो एक काम करता हूँ ना, मैं इसको टू ही लिखता हूँ, चलो, आपको डाउट ना है, मैं टू ही लिखता हूँ भाई, ठीक है। मैं टू ही लिखता हूँ, ठीक है, टू ही। आप सिंप्लीफाई करो, आपको टू ही मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा, <coughs> उसके बाद यहाँ पे मिलेगा n into n minus one a naught x to the power n minus one plus n minus one n minus two a one x to the power n minus three plus dot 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 dot, पता आपको क्या मिलेगा? Plus two a n minus two plus two a n minus two, ठीक है। इस तरीके से आप करते जाओगे, plus dot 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 dot, finally आपको मिलेगा h to the power n by n into n minus one, है ना। समझो क्या बोला मैंने, h to the power n by n into n minus one. इसको ऐसे नहीं लिखते, इसको हम सीधा लिख देते हैं एन फैक्टोरियल, आप ज्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। इसको टू फैक्टोरियल ही रहने दो, ठीक है। इसको मैं बोल देता हूँ एन फैक्टोरियल, एंड यहाँ पे आपका आएगा n into n minus one into n minus two into dot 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 three into two into one into a naught, यही आएगा, है ना। आप सिंप्लीफाई करके देख लो, आपको यही मिलेगा। इसका नेक्स्ट वाला जो टर्म होता है उसमें क्या मिलता है आपको, h to the power three by three factorial, मतलब सिक्स आया होता, बट आप थ्री फैक्टोरियल लिखोगे उसको क्योंकि इस पैटर्न को आपको बनाना है। यहाँ पे क्या है, h to the power one by one factorial, but h to the power one लिखने का कोई मतलब नहीं है, वन फैक्टोरियल लिखने का मतलब नहीं क्योंकि उसका वैल्यू कितना होता है, वन ही होता है, इसलिए मैंने एच लिखा। उसके बाद क्या है, h to the power two by two factorial, यहाँ पे टू आया होता बट मैं टू फैक्टोरियल लिखा, क्यों? क्योंकि जो थर्ड टर्म आता है, इसके बाद वाला जो टर्म आता उसमें क्या आता, h to the power three by six आया होता, इसके बाद जहाँ पे आता ना वो h to the power three by six आया होता, बट सिक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, थ्री फैक्टोरियल, समझ रहे हो। तो one factorial, two factorial, three factorial करते करते यहाँ पे एन फैक्टोरियल आता और यहाँ पे आपको ये मिलता, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं यहाँ पे, अगर मैं बात करूं यहाँ पे, इसी को आप लिख देते हो, है ना, इसी को आप लिखते हो, ये किसी कुछ बच्चों को ये टफ लगा होगा इसीलिए बिकॉज आपने कैलकुलस नहीं पढ़ा है। जब कैलकुलस पढ़ लोगे तो आपको ये सबसे इजी लगेगा। आप बोलोगे सर जेडब्ल्यू में इतना आसान भी होता है क्या कंसेप्ट, होता है ना, लेकिन जब आप कैलकुलस पढ़ लोगे तब, ठीक है। अब इसको पता है मैं क्या ले सकता हूँ, ये किसके बराबर है, देखो ये तो एफ ऑफ एक्स के बराबर है, ठीक है, प्लस ये क्या है एच ठीक है? H to the power one by one factorial लिख सकता हूँ मैं। ये पता है किसके बराबर है? एफ़ डैश एक्स के बराबर है। F dash x f dash x क्या होता है आपका? First derivative first derivative of f of x क्या बोला मैंने? First derivative of f of x क्यों? A naught x to the power n का डेरिवेटिव क्या होता है पता है? अगर मैं बोलूँ आपको x to the power n का डेरिवेटिव कितना होता है तो ये होता है n into x to the power n minus one this is the formula ऐसे लिखो या फिर ऐसे लिखो। D by d x of x to the power n that is equal to n into x to the power n minus one this is the formula है ना? X to the power n का डेरिवेटिव ये होता है। और अगर यहाँ पे कोई कांस्टेंट रहेगा तो कांस्टेंट रह ही जाएगा वहाँ पे। कांस्टेंट के साथ छेड़छाड़ नहीं होता है, ठीक है? तो a naught x to the power n है, इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा? देखो n a naught x to the power n minus one यहाँ पे क्या है? N a naught x to the power n minus one second term में क्या है? A one x to the power n minus one इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा? N minus one a one x to the power n minus one minus one मतलब एन माइनस टू देखो n minus two n minus one आ गया आ गया ए वन आ गया। ठीक है? तो अगर किसी को समझ में नहीं आ रहा है मेरा बात तो आप बस इग्नोर करो उस बात को और जस्ट इसको नोट डाउन करो। मैंने क्या बोला? आप मेरी बातों को बस इग्नोर करो, इसको नोट डाउन करो। जिस दिन मैं आपको कैलकुलस पढ़ा लूँगा, उस दिन आप घूम के वापस आना और वापस आके इसको देखना, आप बोलोगे, सर, ये क्या था मतलब सर, ये तो बहुत आसान था। होगा आपके साथ में डोंट वरी ठीक है? तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? देखो यहाँ पे आ, मिट गया क्या? चलो कोई बात नहीं। F of x plus h to power one by one factorial f dash x plus h to the power two by two factorial f double dash x ये सेकेंड डेरिवेटिव बोलते हैं इसको हम लोग plus dot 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 plus h to the power n by n factorial f n x ठीक है? एफ़ एन मतलब एन डेरिवेटिव इसका मतलब क्या होता है? एन एथ डेरिवेटिव ठीक है? इसका मतलब होता है आपका एन एथ डेरिवेटिव ठीक है? यहाँ पे मैं लिखा दे रहा हूँ। इसका मतलब होता है आपका एंथ डेरिवेटिव वरना पता चला फ़ंक्शन का पावर लिख दिया तो फिर गड़बड़ हो जाएगा मैटर, है ना? तो वो नहीं करना आपको, ठीक है? डन। तो हमको क्या मिल गया? F of x plus h f of x plus h कितना मिल गया? दिस मच क्लियर हो गया? डन, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं, ठीक है? नेक्स्ट ये आपको दिमाग में रखना है f of x plus important result है, ये रिज़ल्ट तो आपको दिमाग में ही रखना है, आपको याद रखना पड़ेगा ये। F of x plus h is equals to f of x plus h to the power one by one factorial f dash x plus h to the power two by two factorial f double dash x this is how it is written है ना? आप देखोगे बाद में जब टेलर सीरीज़ मैक्लॉरिन सीरीज़ बोलूँगा ना तो आप, आपको मैं पढ़ाऊँगा वो सब चीज़ें कि आप Taylor Maclaurin series Taylor series से कैसे आता है किस तरीके से आता है क्या करना पड़ता है सब बताऊँगा। बस अब वर्ड याद रखो दो Taylor series Maclaurin series sir ने बात की थी। ये सब मैं जब कैलकुलस पढ़ाऊँगा तो वहाँ पे मैं डिटेल में बताऊँगा डोंट वरी ठीक है?
तो f of x plus h ये सब देख लिया आप, ये आपका फॉर्मूला, ये आपको याद रखना है, है ना, ये आपको याद रखना है। ओके, अब अगर मान लो इसी रिजल्ट से अगर मैं आपको बोलूं कि अगर आपको f of, f of x minus h निकालना हो तो आप क्या करोगे, h को माइनस एच से रिप्लेस कर दो, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, f ऑफ x, है ना। ये h को माइनस एच से रिप्लेस करोगे तो माइनस हो जाएगा h to the power one by one factorial f dash x, ठीक है, प्लस h को माइनस एच से रिप्लेस करोगे, होल स्क्वायर करोगे तो भाई नेगेटिव का होल स्क्वायर तो पॉजिटिव ही होगा, तो ये कितना हो जाएगा h square by two factorial f double dash x, फिर minus h cube by three factorial f triple dash x, है ना, plus dot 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 dot. अब ये n है, अब आपको ये तो पता नहीं कि n इवन है कि ऑड है। अगर n इवन होगा तो भाई h to the power वही रह जाएगा, अगर n ऑड होगा तो माइनस बन जाएगा, है ना। तो इसलिए आप क्या लिखोगे, plus minus one to the power n h to the power n by n factorial f n x. जब भी हम लोग ऐसे कंफ्यूजन में रहते हैं ना कि ऑड हुआ तो नेगेटिव, इवन हुआ तो पॉजिटिव, तो हम लोग minus one to the power n का हेल्प लेते हैं। क्या बोला मैंने, जब भी हम कंफ्यूजन में रहते हैं कि वहां पे क्या होगा हमको नहीं पता है ना, अगर इवन हुआ तो वन होगा, ऑड हुआ तो माइनस वन होगा। इन that case हम क्या लेते हैं, minus one to the power n का हेल्प लेते हैं, क्योंकि अगर एन को आपने इवन पुट किया तो पॉजिटिव बन जाएगा, एन को अगर आप ऑड पुट करोगे तो minus one to the power odd is a negative, तो वो क्या बन जाएगा, नेगेटिव बन जाएगा। क्लियर हो गया, डन, ओके। चलो ये कंसेप्ट भी क्लियर हो गया। अगर आप इसको याद रखोगे तो ये आपको ऑटोमेटिकली याद रहेगा, है ना। अगर आप इसको याद रखोगे तो ये ऑटोमेटिकली याद रहेगा, ठीक है। मैं ये भी तो बोल सकता हूँ, देखो अगर मैं इसकी बात करूं, है ना, तो मैं देखो f of x plus h ये क्या है, एक सिमेट्रिकल फंक्शन है, है ना। It is, it is a symmetrical function. Symmetrical function का मतलब क्या होता है, f of x plus h is equals to f of h plus x. समझ में आया? F of x plus h is equals to f of h plus x. मतलब मैं इस फंक्शन में x को h से रिप्लेस कर सकता हूं, h को x से रिप्लेस कर सकता हूं, तब भी ये फॉर्मूला वैलिड है। तो मैं क्या करूंगा, देखो यहाँ पे, therefore f of x plus h can be written as f of h plus, क्या लिखूंगा मैं, देखो x to the power one by one factorial, है ना, x to the power one by one factorial क्या लिखूंगा मैं, f dash h plus h to the power two by two factorial f double dash h plus h to the power three by three factorial f triple dash h plus dot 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 dot. अच्छा ये x होगा ना, sorry this will be x, ये x होगा, ये भी x होगा, प्लस ये क्या होगा, x to the power n by n factorial एफ़ एन कितना हो जाएगा ये? एच हो जाएगा। ये फॉर्मूला भी करेक्ट है। क्यों? क्योंकि वो सिमेट्रिक फ़ंक्शन है। तो ये फॉर्मूला भी करेक्ट है। ठीक है? तो ये तीन रिज़ल्ट हमने बेसिकली देख लिया अभी तक, है ना? ये तीन रिज़ल्ट हमने देख लिया। बहुत यूजफुल है, आप आगे जाके देखोगे आपको और भी इसका यूज़ देखने को मिलेगा, ठीक है? कैलकुलस में इसका यूज़ आप बहुत अच्छे तरीके से देखोगे। मैं बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन भी कराऊँगा और जब मैं टेलर सीरीज़ पढ़ाता हूँ, मैं मैकलॉरिन सीरीज़ पढ़ाता हूँ, मैं नेक्स्ट लेवल पे बात करता हूँ, डिटेल में बात करता हूँ, क्योंकि वो सब आपके गेट का भी पार्ट होता है। जब आप इंजीनियरिंग में पहुँच जाओगे, जब आप इंजीनियरिंग में पहुँच जाओगे तो वहाँ पर भी ये सारे कंसेप्ट यूज़ होने वाले हैं, सब कुछ। Taylor series, Maclaurin series, calculus आप वहाँ पे भी पढ़ते हो क्योंकि, ठीक है? डन हो गया, क्लियर हो गया आई थिंक. चलो अगर क्लियर हो गया तो यहाँ पे हम निकालते हैं, एक क्वेश्चन ले लेते हैं बेसिक सा, है ना? क्वेश्चन लेने के लिए तो क्वेश्चन मेरे फोन पे रह गया। ओके ठीक है, चलो कोई बात नहीं, क्वेश्चन हम लोग करेंगे तो उसके पहले मैं सारा कंसेप्ट डील करा देता हूँ, है ना? मेरा फोन उधर रह गया तो मैं एक बार सारा कंसेप्ट डील करा देता हूँ, उसके बाद मैं क्वेश्चन लेता हूँ। क्लियर हो गया? चलो तो पहला हमारा ये कंसेप्ट एकदम अच्छे वे में क्लियर हो गया, इसमें किसी को कुछ डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है? डन, ओके चलो अगर मैं नेक्स्ट कंसेप्ट की बात करूं तो नेक्स्ट कंसेप्ट देखो यहाँ पे, है ना? If if f of x is equals to zero, है ना, has has r roots, has r roots equal to a, है ना, then then f dash x is equals to zero has has r minus one roots, है ना, r minus one roots equal to a। क्या बोला मैंने? अगर कोई पॉलिनोमियल फंक्शन है f of x जिसके कितने रूट सेम है, r root same है, r roots क्या है, सेम है, तो जब आप उस फंक्शन का डेरिवेटिव लोगे ना, उस पॉलिनोमियल फंक्शन जो भी है उसका डेरिवेटिव लोगे और उसको इक्वेशन बनाओगे तो उसमें कितने रूट सेम होंगे, r minus one root. That means अगर f of x equal to zero के अगर चार रूट सेम है लेट्स से, तो f dash x equal to zero का कितना रूट सेम होगा, तीन रूट सेम होगा। क्लियर हो गया कंसेप्ट एकदम मस्त तरीके से। अब हम लोग देखते हैं कि ये कैसे हुआ, देखो ध्यान से, है ना, कैसे हुआ देखो ध्यान से, प्रूफ प्रूफ है ना। देखो r root equal to a है, है ना, r root equal to है, तो मैं बोल सकता हूं ना कि f ऑफ़ x को जब मैं x minus a to the power r से डिवाइड करूंगा तो मुझे फाई ऑफ x कुछ मिला होगा, है ना। रिमाइंडर तो होगा नहीं, रिमाइंडर क्यों नहीं होगा, बिकॉज़ आपने बोला कि a क्या है, इसका रूट ही है। अगर a इसका रूट है तो अगर आप एक x minus a to the power r से करोगे तो कुछ तो एक आएगा फाई ऑफ x। आप f of x को इससे डिवाइड किए ये तो भाई इसका फैक्टर है ना x minus a to the power r, क्यों? क्योंकि a उसका रूट है और कितने टाइम से उसका मल्टीप्लिसिटी, इसको क्या बोलते हैं? मल्टीप्लिसिटी। एक ही रूट कितना बार रिपीट हुआ उसको आप बोलते हो मल्टीप्लिसिटी। तो इसका मल्टीप्लिसिटी कितना है? आर टाइम्स है। तो अगर इसका मल्टीप्लिसिटी आर टाइम्स है तो इसमें आपने क्या लिखा? F of x by x minus a to the power r is equal to how much? Phi of x. ये आपने लिख दिया अच्छे तरीके से, मस्त तरीके से आपका हो गया। अगर आपने इसको इस तरीके से फाई ऑफ एक्स लिखा है तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे? Therefore f of x is equals to x minus a to the power r phi of x. समझ में आया ना रिमाइंडर क्यों नहीं आया? रिमाइंडर इसलिए नहीं आया because f of x इससे डिविजिबल होगा, ऑफ कोर्स होगा, फाई ऑफ एक्स के बराबर होगा। हो सकता है आगे फाई ऑफ एक्स भी फैक्टराइज हो जाए, बट हमको उसमें इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूंगा देखो, है ना, उसके बाद मैं क्या करूंगा, therefore f of x plus h, है ना, मतलब मैंने क्या किया, x को x प्लस h से रिप्लेस करा दिया, ठीक है। X को मैंने क्या करा दिया, x प्लस h से रिप्लेस करा दिया, ओके। तो अगर मैं x को x प्लस h से रिप्लेस कर दिया तो देखो क्या होगा, f of x plus h, इसको मैं क्या लिखूंगा, अगर इधर मैं x प्लस h लिखा तो मैं इधर भी x प्लस h लिखूंगा, तो x plus h minus a to the power r phi of x plus h, clear हो गया। इस, इस तरीके से लिखूंगा मैं। उसके बाद अगर मैं आपको बोलूं कि यहाँ पे अगर f of x plus h लिखा, यहाँ पे x plus h minus a to the power r, तो इसको मैं कैसे अरेंज करूंगा, देखो x माइनस ए है ना, इसको मैं लिखूंगा x minus a plus h to the power r phi of x plus h. Clear हो गया, डन, नो प्रॉब्लम। चलो अब मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, देखो ध्यान से, ठीक है। अगर मैं आपको बोलूं मुझे निकालना क्या था, पहले ये देखो मैंने क्या लिखा है, अगर f of x equal to zero के पास अगर r रूट्स इक्वल है, अगर r रूट्स इक्वल है तो f डैश x के पास कितने रूट्स इक्वल होंगे, r minus one roots equal होंगे, है ना। तो ये सारे चीजें अभी आगे भी आएंगे, जब मैं कैलकुलस स्टार्ट करूंगा तो ये सारी चीजें वहां पे भी आएगी जहां पे मैं इन सब चीजों को थोड़ा सा अलग वे में समझाऊंगा आपको। आप देखोगे आगे कुछ कुछ थ्योरम्स आएंगे कैलकुलस में, डिफरेंशियल कैलकुलस में, तो वहां पे भी मैं ये सब बात करूंगा और आप एंजॉय करोगे। बट अभी मैं कोई ग्राफ के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, अभी मैं डेरिवेटिव, इसको डेरिवेटिव बोलते हैं, एफ डैश एक्स मतलब डेरिवेटिव, ये क्या होता है कुछ के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, बस अभी आपको जितना लिखा रहा हूं उतना ही समझना है। मैं बोल रहा हूं ना, ओवरऑल जब आप चीजों को सीख जाओगे तो आप खुद ही सारे डॉट्स को कनेक्ट कर पाओगे, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं इसको मैं क्या लिख सकता हूं, f of x plus h को, हमको पता है f of x plus h क्या होता है, implies that f of x plus क्या होता है, f of x plus h to the power one by one factorial, है ना, h to the power one by one factorial f dash x plus h to the power two by two factorial f double dash x plus dot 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 last term तक जाएगा, जो लास्ट टर्म होगा वो क्या होगा, h to the power n by n factorial f n dash x है ना। इससे हमको खैर मतलब नहीं है, बट फिर भी मैं लिख दे रहा हूँ। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो, अगर मैं इसको इवालुएट करूँ ना, इसको इवालुएट करूँ तो ये मेरा क्या आ जाएगा, देखो x minus a plus h to the power r, है ना। इसको मैं लिख सकता हूँ, देखो इसको मैं लिख सकता हूँ n C zero x minus a to the power, मतलब मैंने इसको एक साथ रख दिया, x माइनस ए को मैंने एक साथ रख दिया, तो x minus a to the power what, to the power ये r है ना, तो यहाँ पे भी r होगा, अगर ये r है तो यहाँ पे भी r होगा, x minus a to the power r h to the power zero plus r C one x minus a to the power r minus one h to the power one plus dot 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 dot, कहाँ तक आएगा ये, प्लस डॉट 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 करते करते लास्ट टाइम इसका क्या बन जाएगा, R C R x minus a to the power zero h to the power r, ठीक है। ये आ गया आपका ब्रैकेट में, ये आ गया आपका ब्रैकेट में इनटू, इनटू देखो यहाँ पर ये भी है ना, यहाँ पर ये भी है, तो ये कितना हो जाएगा phi of x plus h, phi of x plus h आपका हो जाएगा फाई ऑफ एक्स, है ना, प्लस कितना हो जाएगा h phi dash x plus h square by two factorial phi double dash x, है ना। क्लियर, ये कितना हो जाएगा एच टू, है ना, एच स्क्वायर मतलब h square by two factorial phi double dash x and then afterwards क्या हो जाएगा plus dot dot dot, last term क्या हो जाएगा h to the power n by n factorial phi n x. Clear हो गया, ये मैंने लिख लिया अभी, ठीक है। अब ध्यान से देखो यहाँ पे आपको चाहिए क्या था, आपको चाहिए क्या था, अगर एफ ऑफ एक्स के पास f of x equal to zero के पास r roots equal to a है तो f dash x equal to zero के पास r minus one roots equal होगा। मुझे चाहिए क्या एफ डैश एक्स, मुझे क्या चाहिए एफ डैश एक्स, क्योंकि देखो अगर एफ ऑफ एक्स के पास आर रूट्स इक्वल है तो मैं कैसे लिख रहा हूँ f of x is equal to x minus a to the power r into phi of x लिख रहा हूं ना। अगर f of x is equal to x minus a to the power r phi of x लिख रहा हूं, इसका मतलब क्या है कि एफ ऑफ एक्स के पास में आर रूट्स इक्वल है and that is equal to a. तो अगर मैं f dash x is equal to x minus a to the power r minus one into something दिखा दूं, मेरा काम हो गया। समझ रहे हो ना मैंने क्या बोला, अगर मैं f dash x is equal to x minus a to the power r minus one into some function अगर मैं दिखा दिया तो मेरा काम हो गया। तो वही करते हैं अभी देखो, तो मुझे बेसिकली क्या चाहिए एफ डैश एक्स चाहिए। अब एफ डैश एक्स कैसे निकालूंगा देखो, है ना, मुझे चाहिए क्या एफ डैश एक्स, तो एफ डैश एक्स कैसे निकालूंगा। अब देखो अगर मैं एफ डैश एक्स की बात करूं, है ना, तो एफ डैश एक्स क्या है देखो, एच का जो कोफिशिएंट है वही एफ डैश एक्स है। क्या बोला मैंने, एच का जो कोफिशिएंट है वही एफ डैश एक्स है। So, so F dash x is the coefficient, है ना, कोएफिशिएंट ऑफ व्हाट, h, ठीक है। तो अगर इधर h का कोएफिशिएंट f डैश x होगा तो राइट हैंड साइड में भी मैं क्या बोलूँगा, h का कोएफिशिएंट क्या होगा, f डैश x होगा, है ना। अगर लेफ्ट हैंड साइड में f डैश x, h का कोएफिशिएंट अगर f डैश x है, इधर भी तो देखो h दिख रहा है ना, h to the power 0, h to the power 1, तो जितने h to the power 1 है मल्टीप्लाई करने के बाद में जब आप इसको इस, इसमें जितने टर्म्स है उसको इसके टर्म्स में मल्टीप्लाई करोगे ढेर सारे टर्म्स आएँगे। मुझे सब में इंटरेस्ट नहीं है, मुझे किसमें इंटरेस्ट है, बस h वाले टर्म्स में इंटरेस्ट है। जिस जिस टर्म में h आएगा मुझे उसमें इंटरेस्ट है। तो अल्टीमेटली आप देखोगे कि therefore on comparing, on comparing है ना, coefficient, on comparing coefficient of h on both sides, क्या बोला मैंने, on comparing coefficient of h on both side, है ना, h का कोएफिशिएंट आप अगर बोथ साइड में कंपेयर करोगे तो आप देखोगे आपको क्या मिलेगा पता है, आपको मिलेगा f dash x that is equals to क्या मिलेगा, देखो यहाँ पे देखो h है, आर सी वन का वैल्यू क्या होगा, r factorial by one factorial into r minus one factorial, मतलब r, आर सी वन का मतलब r होता है, ठीक है। तो ये आपको क्या मिल जाएगा, देखो h यहाँ पर है और यहाँ पे आप फाई ऑफ एक्स के साथ में मल्टीप्लाई करोगे, है ना। इस टर्म को जब आप इसके साथ में मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, देखते रहो ध्यान से, है ना। मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, एक काम करता हूँ मैं ना इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, देखो, ताकि आपको समझने में ज्यादा बेटर हो, ठीक है। इसको ना मैं इधर लेके चला जाता हूँ, ये लो हो गया, यहाँ पे लिख देता हूँ इंटू दिस, ठीक है। इसके पास देखो ढेर सारे टर्म्स है, इसके पास क्या है, ढेर सारे टर्म्स है, इसके पास भी ढेर सारे टर्म्स है। तो मुझे h का कोफिशिएंट चाहिए, तो एक तो ये होगा, ये और ये मल्टीप्लाई हुआ होगा, उसमें देखो h आ रहा है, तो मैं क्या लिखूँगा, r, इसमें लिखूँगा मैं r c one x minus a to the power r minus one into phi of x, इसमें आएगा। और किसमें आएगा देखो, जब आप, जब आप इसको, इसको है ना, इसको जब आप इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो, है ना, इसको जब आप इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे, और एक इसमें आया था, इसको जब आपने इसके साथ मल्टीप्लाई किया था, तो इसमें देखो h है, इसमें h to the power 0 तो 1 होता है, तो उसमें आपको क्या मिल जाएगा, प्लस, प्लस क्या मिल जाएगा, देखो r c zero, r c zero x minus a to the power r, है ना, to the power r into phi dash x, phi dash x, ये आया किसका वैल्यू, एफ डैश एक्स का वैल्यू आया। अगर आप ध्यान से देखोगे तो आर सी वन का वैल्यू कितना होता है, आर, ये हो गया x minus a to the power r minus one, ये हो गया आपका phi of x plus R C zero का वैल्यू कितना होता है आपका, r factorial by zero factorial into r minus zero factorial, that is equals to one. तो ये हो जाएगा आपका x minus a to the power r phi of x, ठीक है। अब अगर मैं बोलूँ कि x minus a to the power r minus one को मैं कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है, तो ये मैं कॉमन ले लूँगा तो क्या आएगा देखो x minus a to the power r minus one को अगर मैं कॉमन ले लूँ तो अंदर में क्या आएगा देखो r phi of x plus ये कितना हो जाएगा x minus a phi dash x. Clear हो गया? डन। इसी को मैं क्या लिख सकता हूं देखो x minus a to the power r minus one into some let's say g of x into say g of x. इसको मैंने g of x ले लिया है ना, इसको मैंने g of x ले लिया, ठीक है। तो देखो f डैश x क्या आया मेरा, अगर आप देखोगे ध्यान से तो f डैश x मेरा क्या आया, x minus a to the power r minus one into something. That means f dash x के पास कितने रूट्स है, r minus one a root है, मतलब जो a रूट है वो r minus one टाइम्स है। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, therefore f dash x is equals to zero has r minus one roots, roots equal to a. Clear हो गया कंसेप्ट? ये होता है कंसेप्ट। अब देखो अगर मैंने आपको f of x plus h का एक्सपांशन नहीं सिखाया होता तो आप ये डिराइव ही नहीं कर पाते, इतना इंपॉर्टेंट रिजल्ट आप डिराइव ही नहीं कर पाते अगर मैंने आपको f of x plus h का एक्सपांशन अगर नहीं सिखाया होता। इसीलिए कहते हैं कंसेप्ट बहुत ज्यादा जरूरी होता है, है ना। आपका जो कंसेप्ट है वो बहुत स्ट्रांग होना चाहिए और जबरदस्त होना चाहिए, मतलब तभी जाके चीजें ढंग से हो पाएंगी, ठीक है। क्लियर हो गया ये कंसेप्ट? इसमें कुछ भी डाउट नहीं आना चाहिए आपका, कुछ भी मतलब कुछ भी डाउट नहीं आना चाहिए, ओके, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या बात करता हूं मैं, देखो, ठीक है। अब अगर मैं बोलूं तो ये कंसेप्ट हो गया क्लियर। अब मैं नेक्स्ट बात करता हूं, आ, एक कंसेप्ट और है उस पर बात करता हूं, देन हमें क्वेश्चन करा दूंगा आपको, ठीक है। एक कंसेप्ट और है उस पर बात कर लेता हूं, then will move towards the question, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट कंसेप्ट क्या है, है ना। अगर मैं नेक्स्ट कंसेप्ट की बात करूं तो नेक्स्ट कंसेप्ट क्या कहता है देखो, है ना। अगर नेक्स्ट कंसेप्ट की बात करूं, देखो इफ, इफ है ना, a comma b comma c dot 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 k are the, are the roots of, roots of f of x is equals to 0, then, then, then f dash x is equals to f of x by x minus a plus f of x by x minus b plus dot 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 plus f of x by x minus k। अब आप बोलोगे सर आपने k तक क्यों लिया? अरे आपको z तक लेना है, z तक ले लो, जहां तक लेना वहां तक ले लो। यहाँ पे जितने रूट्स है अगर वो f of x equals to 0 के रूट्स अगर हुए तो f dash x equals to f of x by this plus f of x by this plus dot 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 f of x by x minus k आ गया, ठीक है। अब बात यह है कि कैसे हुआ, बात यह है कि कैसे हुआ, ठीक है। ये कंसेप्ट के बारे में बात करता हूं, then I will move to question. एक दो क्वेश्चन लूंगा, देखो मैं क्वेश्चन कराऊंगा, एक बार मैं थ्योरी ऑफ इक्वेशन का ना जो बेसिक वाला पार्ट है पूरा कवर कर लेता हूं अच्छे तरीके से, उसके बाद मैं मूव करूंगा किस पे, क्वेश्चंस पे। तो आप एकदम निश्चिंत रहो, ऐसा नहीं है कि आपको मैं क्वेश्चन नहीं कराऊंगा। अगर आपने मेरा सेट रिलेशन फंक्शन देख लिया, आपने मेरा ट्रिग्नोमेट्री देख लिया, तो आपको पता होगा कि मैं क्वेश्चन मोर देन 200 कराता हूँ एक चैप्टर में, वो भी यूनिक क्वेश्चन। ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन दूसरे से कोई रिलेशन रखता है, सारे यूनिक टाइप ऑफ मैं क्वेश्चन कराता हूँ। तो आप एकदम बेफिक्र रहो, एकदम टेंशन फ्री रहो। जैसे ही मैं आपको इसके बाद मैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इक्वेशन जब पढ़ा लूंगा, उसके बाद मैं क्वेश्चंस लूंगा, देन ही मैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे फिर जंप करूंगा, ठीक है, डोंट वरी। तो अगर मैं बोलूं यहाँ पे ये सारे रूट्स अगर f of x equals to zero के होते हैं, ठीक है, तो एफ डैश एक्स कितना आ गया, दिस आ गया। अब बात होता है कि कैसे आया ये, है ना, बात ये है कि ये कैसे आया, है ना। तो मैं प्रूफ की बात करता हूँ, देखो प्रूफ, है ना, अगर मैं प्रूफ की बात करूँ तो देखो अगर ये सारे उसके रूट्स हैं तो मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो f of x that is equal to क्या लिख सकता हूँ मैं, x minus a, x minus b, x minus c, x minus k लिख सकता हूँ इस तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है, चलो ठीक है। अगर मैं बोलूं कि, कि मैं x को x प्लस एच से रिप्लेस करता हूं, ठीक है, तो क्या हो जाएगा देखो मेरे पास, तो implies that f of x plus h is equals to x minus a, है ना, plus h, x plus h होता बट मैं x माइनस ए को साथ लिखा और प्लस एच को बाहर कर दिया, ठीक है। फिर ये कितना हो जाएगा, x minus b plus h, x minus c plus h dot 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 x minus k plus h, इस तरीके से आएगा कुछ, ठीक है। अब अगर मैं बोलूं f of x plus h को मैं क्या लिख सकता हूं, एफ ऑफ एक्स, है ना, plus h to the power one by one factorial f dash x plus h to the power two by two factorial f double dash x plus dot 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 आएगा, ठीक है। दैट इज इक्वल्स टू, ये सारे टर्म्स को मैं फिर से लिख देता हूँ यहाँ पे, एक काम करता हूँ मैं ऐसे लिखता हूँ, ठीक है, x minus a plus h, x minus b plus h, x minus k plus h, ऐसे लिख दिया मैं, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अगर मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए क्या, f dash x, f dash x चाहिए, एफ डैश एक्स किसका कोफिशिएंट है, एच का कोफिशिएंट है। मुझे क्या चाहिए, एफ डैश एक्स, तो कोफिशिएंट किसका है, एच का कोफिशिएंट है। तो मैं लिखूंगा यहाँ पे since, since we need f dash x, so let's compare, let's compare the coefficient of h on both sides. क्या बोला मैंने? Both side coefficient of h को कंपेयर करो, ठीक है। टाइम काफी ज्यादा हो गया, दो बज रहे हैं रात के, ठीक है। तो we need f dash x, so let's compare the coefficient of h on both side, ठीक है। चलो हो गया, एक्चुअली मुझे नींद आ रहा तो उसको जल्दी से खत्म करते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं अभी, अगर मैं बात करूं अभी कि अगर इसका कोफिशिएंट को मैं कंपेयर करूं तो एफ डैश एक्स क्या आएगा, देखो f dash x is equal to, अब ध्यान से देखते हो, देखो इसको जब आप सबसे मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, देखो h into x minus b आया होगा, फिर उसके साथ में आप x माइनस सी मल्टीप्लाई किए होगे, फिर x माइनस डी, इस तरीके से आप ढेर सारे कंपेयर किए होगे, है ना। तो क्या आएगा आपका, देखो x minus b, x minus c, x minus d, x minus k। अब ये वाला स्टेप पे ना किसी को डाउट आएगा, हो सकता है कुछ बच्चे ऐसे होंगे, बहुत सारे बच्चे तो कैप्चर कर लिए होंगे, कुछ बच्चे को डाउट आएगा। तो जिनको डाउट आया होगा ना उनके पास एक ही ऑप्शन है, उनके पास बस एक ही ऑप्शन है कि वो x में तीन ही टर्म लो बस, ए बी सी, तीन ही रूट लो, तीन रूट लो और वेरीफाई करो कि जो मैंने लिखा है वैसा ही आएगा कि नहीं। क्योंकि अगर आप तीन रूट लेते हो तो इधर में एक, एक दो टर्म, एक दो टर्म, एक दो टर्म, तो इसमें दो, इसमें दो, इसमें दो, टोटल कितने आएंगे प्रोडक्ट में, टोटल कितने आएंगे प्रोडक्ट में, two into two into two मतलब एट, आठ टर्म आएगा, आप कैलकुलेट कर सकते हो। लेकिन अगर के तक लोगे तो ढेर सारे टर्म्स आएंगे ना, A B C D E F G H I J K, समझ रहे हो, ढेर सारे टर्म्स आएंगे, eleven into eleven into eleven, eleven to power eleven, उतने टर्म्स आ जाएंगे, तो दैट इज नॉट रिक्वायर्ड, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे बोलूं कि आपको करना क्या है, तो आपको करना ये है कि आपको सोचना है बस कि आप जब इसको बाकी सबसे मल्टीप्लाई करोगे और आपको चाहिए क्या, इसमें तो ढेर सारे टर्म्स आएंगे ना, ऐसे कुछ टर्म्स भी आएंगे जहां पे x माइनस ए होगा, x माइनस बी होगा, x माइनस सी होगा, dot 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 x minus k, but आपको वो नहीं चाहिए। क्यों? आपको वो टर्म चाहिए जिसका कोफिशिएंट क्या होगा, जहां पे आपको क्या होगा, h होगा, तो आपको h का कोफिशिएंट चाहिए, है ना। आपको क्या चाहिए, h का कोफिशिएंट चाहिए, ठीक है, डन। चलो एक बात मैं यहाँ पे बता देना चाहता हूं, लेट्स से अगर आपके पास टू एक्स है, है ना, आप टू को क्या बोलते हो, न्यूमेरिकल कोफिशिएंट, एक्स को क्या बोलते हो, वेरिएबल बोलते हो, बट इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, लिटरल कोफिशिएंट भी बोलते हैं इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लिटरल कोफिशिएंट, ठीक है। चलो अगर मैं बात करूं यहाँ पे, अगर मैं बात करूं यहाँ पे, है ना, तो इसको जब आप थ्रू आउट मल्टीप्लाई करोगे तो इसका h इससे मल्टीप्लाई हुआ होगा, x माइनस सी से मल्टीप्लाई होगा, dot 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 x minus k से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, प्लस प्लस इसका h x माइनस ए से मल्टीप्लाई होगा, x माइनस सी से मल्टीप्लाई होगा, like that x minus a x minus c dot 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 x minus k, है ना। लाइकवाइज आप सबका कर सकते हो, तो लास्ट वाला जो होगा वो क्या आएगा, x minus a x minus b dot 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 x minus j तक। ठीक है, क्लियर हो गया। अब अगर आप ध्यान से देखोगे, है ना, तो देखो x minus b, x minus c, x minus d up to x minus k, क्या हो जाएगा? देखो x minus b, x minus c, x minus d up to k तक क्या हो जाएगा? F of x by x minus a हो जाएगा ना, x minus ए को नीचे ले आओ, f of x by x minus a हो जाएगा। तो इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको आप क्या लिख सकते हो, f of x by x minus a plus इसको आप क्या लिखोगे, f of x by x minus b plus dot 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 f of x by x minus k. ये किसका वैल्यू आया, एफ डैश एक्स का वैल्यू, और यही तो आप बोले हो, है ना, यही तो आप बोले हो, ठीक है। So like this you can proof this particular thing. तो तीन कंसेप्ट हमने देखा। अगर आपको एफ ऑफ एक्स दिया गया है, आप f of x plus h कैसे निकालोगे, ये कंसेप्ट आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है, एक कंसेप्ट, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट मैंने आपको क्या पढ़ाया, अगर f of x equal to zero के पास आर रूट्स इक्वल है, equal to some particular thing, तो f dash x equal to zero के पास कितना होगा, r minus one roots equal होगा। सिमिलरली अगर एफ ऑफ एक्स के पास में अगर एस रूट्स सम बी के बराबर है, तो एफ डैश एक्स के पास s minus one roots b के बराबर हो गए। समझ गए, मतलब जितना एफ ऑफ एक्स का इक्वल रूट उससे एक कम f dash x equal to zero का इक्वल रूट्स, ठीक है। थर्ड कंसेप्ट हमने देखा क्या, अगर ए बी सी डी ये सब अगर रूट्स होते हैं f of x equal to zero के, तो हम एफ डैश एक्स जो होता है, एफ डैश एक्स का बहुत मेजर रोल होता है मैथमेटिक्स में। First derivative, second derivative, third derivative, सबका सिग्निफिकेंस है और बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस है मैथ्स में। मैथ्स बहुत ज्यादा उस पर रिलाई करता है, डिपेंड करता है, बहुत सारे रियल लाइफ चीजों को वो हैंडल करता है एफ डैश एक्स। तो हम लोग देखेंगे जब हम लोग कैलकुलस शुरू करेंगे, जैसे ही मैं डिफरेंशियल कैलकुलस स्टार्ट करूंगा उसी में मैं ये सब चीजों के बारे में बात करने वाला हूँ, है ना, डेरिवेटिव वगैरह के बारे में बात करने वाला हूँ, ठीक है। तो डोंट वरी फॉर दैट। अभी मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ आपसे, अभी मैं बोलने वाला हूँ ये थर्ड जो मैंने आपको लिखा है उसमें बस आपको ये जानना है कि एफ डैश एक्स जो होता है f of x by x minus a, f dash x by x minus b, like this. What are A B C, this are A B C D up to k, this are what roots. आप बोलोगे सर आपने के तक क्यों लिया, अरे भाई मैं ऐसे ही ले लिया, जितने रूट्स है सबके सब आएंगे, एफ ऑफ एक्स के जितने रूट्स है सारे के सारे आएंगे, ठीक है। ये तीन कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया। अब मैं चलो एक दो क्वेश्चन ले लेता हूँ, ठीक है, एक दो क्वेश्चन ले लेता हूँ, फिर हम लोग उसके बाद देखेंगे sum of kth power of roots, sum of kth power of roots, ठीक है। तो अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं यहाँ पे, अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं तो ये क्वेश्चन है यहाँ पे क्या है, एक क्वेश्चन है यहाँ पे, कई बार क्वेश्चन टाइप नहीं होता तो मैं बोर्ड पे लिख लेता हूँ, है ना, बाद में टाइप हो जाएंगे। क्वेश्चन देखो, f of x is equals to क्या दिया गया है, two x to the power four minus x cube minus two x square plus five x minus one. आपको बोला है find f of x plus three.
Find f of x plus three ये आपको निकालने के लिए दिया है, ठीक है, ये आपको निकालने के लिए दिया है। आपको बेसिकली पता है अगर एफ ऑफ एक्स अगर ये वाला पार्ट होता है तो f of x plus three basically आप ग्राफ को शिफ्ट किए हो, जो ग्राफ है उसको आप लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट किए हो by three units, three units आप ग्राफ को लेफ्ट हैंड साइड शिफ्ट किए हो, that is only the shifting of graph, है ना। मैं जब सेट रिलेशन फंक्शन पढ़ा रहा था वहां पे भी आपको कई बार ऐसे सिचुएशन पे मैंने आपको बोला है, बट इसके बारे में मैं डिटेल में बात करूंगा जब मैं कर्व ट्रेसिंग पढ़ाऊंगा आपको, ड्राइंग ऑफ ग्राफ, ये सब जब कंसेप्ट पढ़ाऊंगा तो वहां पे मैं डिटेल में बात करूंगा कि कैसे लेफ्ट राइट शिफ्ट होता है, कैसे ऊपर नीचे शिफ्ट होता है, है ना, और कैसे आपका रिवर्सल होता है। रिवर्सल के बारे में भी मैंने बताया था आपको, f of x of f of minus x, उसको कहते हैं ग्राफ रिवर्सल, है ना। तो सब कुछ के बारे में बताऊंगा, लेकिन हर चीज को मैं उसकी जगह पे बताऊंगा। मेरे पढ़ाने का एकदम क्लियर स्टाइल होता है, एकदम नीट एंड क्लीन पढ़ाता हूँ मैं। मैं खिचड़ी कभी भी नहीं करता हूँ कि एक चीज को उठा के दूसरी जगह पे लाके कंफ्यूजन क्रिएट करूँ। जब मैं एक चैप्टर पढ़ा रहा होता हूँ मैं उसी पे फोकस करता हूँ, जब मैं नेक्स्ट पे जाता हूँ फिर उस पर फोकस करूंगा, और जब पूरा सिलेबस खत्म हो जाता है फिर मैं रैंडम बातें करता हूँ, रैंडम बातें, एक्सक्यूज मी, फिर ना मैं एकदम रैंडम बातें करता हूँ, और फिर स्टूडेंट ये नहीं बोल सकता कि सर आप ये नहीं पढ़ाए वो नहीं पढ़ाए, क्योंकि जब मैं सब पढ़ा लूंगा तभी मैं रैंडम बातें करता हूँ, ऐसे नहीं करता हूँ, ठीक है। तो अगर आपको ये दे दिया गया और आपको बोला गया f of x plus three निकालो, हमको पता है भाई सॉल्यूशन है ना, f of x plus three क्या लिख सकता हूं मैं, देखो is equals to f of three plus x to the power one by one factorial f dash three plus x to the power two by two factorial f double dash three plus x to the power three by three factorial f triple dash three plus x to the power four by four factorial f four three, ठीक है, क्लियर हो गया। अब आपको क्या करना है, बस वैल्यू बिठाना है भाई, निकालो। अगर एफ ऑफ एक्स ये है, है ना, तो एफ डैश एक्स कितना होगा, देखो एफ डैश एक्स कितना होगा, four into two eight, x power four है, एक घटा दो एक्स क्यूब माइनस ये कितना हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर माइनस ये कितना हो जाएगा two into two four x plus five into x का फाइव। कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो होता है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो होता है, ठीक है। अगर एफ डैश एक्स निकल गया तो आप एफ डैश थ्री निकाल सकते हो, वैल्यू फाइंड करो कितना आएगा। फिर आप क्या करोगे, एफ डबल डैश एक्स निकालोगे, उसका वैल्यू कितना हो जाएगा twenty four x square minus six x minus four. आप क्या निकालोगे, f double dash three is equal to, आप निकालो, फाइंड करो कितना होता है। इस थोड़ी बैठ के मैं कैलकुलेट करूंगा, आप कैलकुलेट करो। अगर एफ ट्रिपल डैश एक्स निकालोगे है ना, तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, देखो forty eight x minus six, तो आप f triple dash three is equal to कितना होगा फाइंड करो। फिर एफ फोर्थ डेरिवेटिव एक्स, इसका वैल्यू तो फोर्टी एट ही होगा, तो ये क्लियर है कि f थ्री कितना आएगा? फोर्टी एट आएगा, ठीक है? आप ये वैल्यू कैलकुलेट करो, ये कैलकुलेट करो, ये कैलकुलेट करो, फॉर्मूला में पुट करो, आपको वैल्यू मिल जाएगा, आपको वैल्यू मिल जाएगा। और यहाँ पे आप एफ ऑफ थ्री भी निकाल सकते हो, एफ ऑफ थ्री भी निकाल सकते हो। तो एफ ऑफ थ्री बिठाओ यहाँ पे, एफ डैश थ्री बिठाओ यहाँ से मिल जाएगा, एफ डबल डैश थ्री यहाँ से मिल जाएगा, एफ ट्रिपल डैश थ्री यहाँ से मिल जाएगा, सबको बिठाओ आपको आंसर मिल जाएगा। और वो आंसर बेसिकली क्या है, ये जो ग्राफ है उसको लेफ्ट हैंड साइड शिफ्ट किया गया है, ये जो ग्राफ है उसको लेफ्ट हैंड साइड क्या किया गया है, शिफ्ट किया गया है, ठीक है। क्लियर हो गया, डन, कुछ भी डाउट नहीं होना चाहिए, ओके। मान लो कि इसका ग्राफ कैसा है, लेट्स से इस तरीके से है ग्राफ इसका, तो मुझे नहीं पता बट लेट्स से इस तरीके से ग्राफ है, है ना, लेट्स से इस तरीके से इसका ग्राफ है। तो जब आप f of x plus three करोगे ना तो इधर शिफ्ट हो जाएगा थ्री यूनिट, इधर वन टू थ्री यूनिट वो शिफ्ट हो जाएगा, समझ लो, थ्री यूनिट वो शिफ्ट हो जाएगा। तो ऑफकोर्स सब बात है, जब वो शिफ्ट होगा तो उसका वो तो चेंज होगा ना, ये फंक्शन सेम थोड़ी रहेगा, तो चेंज हो जाएगा, बदल चुका होगा ना, दैट इज द कंसेप्ट, ठीक है। इसलिए मैं बोलता हूँ जब आप सब कुछ पढ़ लोगे ना तो आप सब कुछ रिलेट कर पाओगे, जब आप सब कुछ पढ़ लोगे तो सब कुछ रिलेट कर पाओगे आप, डोंट वरी, ठीक है। तो इसको आप सॉल्व कर सकते हो आराम से, या फिर आप और एक फॉर्मूला यूज कर सकते थे। कौन सा फॉर्मूला देखो, आप इसको ऐसे भी तो निकाल सकते थे ना, f of x plus three is equals to f of x plus three to the power one by one factorial f dash x plus three to the power two by two factorial f double dash x plus three to the power three by three factorial f triple dash x plus three to the power four by four factorial f four x. अब आप बोलोगे सर आप फिफ्थ डेरिवेटिव क्यों नहीं गए, क्योंकि जब आप फिफ्थ डेरिवेटिव निकालोगे तो उसका वैल्यू जीरो आएगा। अगर आप फिफ्थ डेरिवेटिव पे जाते हो आप जा सकते हो, बट 48 का डेरिवेटिव जीरो आएगा, जीरो के साथ में आप किसी को भी मल्टीप्लाई करो जीरो ही होगा। तो इसके बाद जितने टर्म्स आएंगे ना सब जीरो होंगे, उसको लिखने का क्या मतलब है, ठीक है। मैथ्स बहुत इजी होता है यार, मैथ्स बहुत आसान है, और ऐसा नहीं है कि आपका सेट रिलेशन फंक्शन आसान है, ट्रिग्नोमेट्री आसान है, थ्योरी ऑफ इक्वेशन आसान है, पूरा का पूरा मैथ्स ही आसान होता है। बस डिपेंड ये करता है कि आपका जो नॉलेज है वो कितना ऑर्गेनाइज वे में आप अपने दिमाग में रखे हो। क्योंकि मेरे दिमाग में ना नॉलेज एकदम सॉर्टेड है, अगर कोई मेरा दिमाग को अगर, अ, मतलब वो, मतलब उसका ऑपरेशन करके अगर देखता ना तो उसको दिख जाता। सेट रिलेशन फंक्शन अच्छे से रखा हुआ है, थ्योरी ऑफ इक्वेशन अच्छे से रखा हुआ है, कैलकुलस अच्छे से रखा हुआ है, coordinate geometry, conic section, vector three D, सब कुछ एक एक जोन में रखा हुआ है मेरा। फिर मैं इंजीनियरिंग मैथ्स भी पढ़ाता हूँ, जो इसके बाद आप लोग इंजीनियरिंग में पढ़ोगे, complex calculus, vector calculus, probability, normal आपका जो एल्जेब्रा, जो आपका, अ, रियल कैलकुलस होता है वो सब, लीनियर एल्जेब्रा, उसका मेरा एक सेक्शन है, न्यूमेरिकल मेथड, ये सब आप पढ़ते हो इंजीनियरिंग में, उसका मेरे दिमाग में एक अलग से सेक्शन रखा हुआ है। तो जब मैंने हर नॉलेज को गेन कर लिया ना, तो अब मेरे लिए चीजों को डील करना बहुत आसान होता है, क्योंकि मैं किसी भी कंसेप्ट को किसी के साथ भी रिलेट कर सकता हूँ, समझ रहे हो ना, मैं किसी भी कंसेप्ट को किसी के साथ भी रिलेट कर सकता हूँ, इसलिए मेरे लिए चीजें बहुत ज्यादा आसान हो चुकी है, ठीक है, डन। तो अगर आप लोग लेक्चर्स को फॉलो करोगे तो आप भी उस स्टेज पे पहुंच जाओगे बहुत जल्द, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन ले लूं, नेक्स्ट क्वेश्चन ले लूं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है find the condition, find the condition, है ना, find the, find the condition that the equation, that the equation, that the equation ax cube plus ax cube plus 3 bx square plus 3cx plus d is equals to 0, है ना, may have two roots equal, may have two roots equal, है ना। आपको कंडीशन निकालना है, ठीक है। आप कैसे निकालोगे, देखो अभी अभी मैंने आपको एक कंसेप्ट पढ़ाया कि अगर f ऑफ x के पास में अगर r रूट्स इक्वल होता है तो f डैश x के पास में उससे एक कम रूट इक्वल होगा, ठीक है। तो अगर ये क्या है, f ऑफ x है, आपके पास क्या है, देखो f ऑफ x कितना है आपके पास में, ax cube plus three b x square plus three c x plus d is equal to zero, मतलब नहीं ये जीरो लिखने के लिए, ठीक है। ये आपके पास f ऑफ x है, इसके दो रूट इक्वल है, देखो दो रूट इक्वल है। तो अगर आप f डैश x निकालोगे, क्या निकालोगे, f डैश x अगर निकालोगे तो ये कितना हो जाएगा, three a x square plus six b x plus three c, है ना, यही आएगा, यही आएगा। अगर f ऑफ x के पास में दो रूट अगर इक्वल है, लेट्स से इसका जो रूट है, इसका जो रूट है क्या क्या है, अल्फा अल्फा और बीटा। क्यों, दो रूट तो इक्वल है भाई आपके पास में, अब वो कॉम्प्लेक्स है रियल है हमको नहीं पता, बट दो रूट तो इक्वल है ना, तो मैंने ले लिया अल्फा अल्फा बीटा, है ना। तो f डैश x जो है, अगर इसका दो इक्वल है तो इसका एक इसके बराबर होगा, अगर इसके तीन इक्वल होते हैं तो इसके दो इक्वल होते हैं, अगर इसका अल्फा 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 होता तो इसका कितना हो जाता, अल्फा अल्फा हो जाता, है ना। तो इसका रूट मैं ले लेता हूं लेट्स से अल्फा और गामा, ठीक है, अल्फा और गामा मैं इसका ले लेता हूं रूट्स, ठीक है। तो भाई अल्फा तो दोनों का रूट्स कॉमन एक होगा ना, समझ रहे हो कि नहीं, कंसेप्ट एकदम बेसिक है। अगर इसके तीन रूट, अगर इसके दो रूट इक्वल होते हैं तो इसमें एक कम उसके बराबर होगा, है कि नहीं। देखो ना अभी पढ़ाया ना प्रूफ, उसको चेक करो आप, ठीक है। दैट मीन्स अगर अल्फा दोनों के रूट है तो अल्फा दोनों को सेटिस्फाई करेंगे। चलो मैं बिठा देता हूं, है ना। अल्फा अगर इसका रूट है, अल्फा अगर इसका भी रूट है, तो alpha will satisfy both, therefore alpha will satisfy both f of x and f dash x, satisfy करेगा। अगर सेटिस्फाई करेगा तो देखो क्या होता है, है ना, A alpha cube plus three b alpha square plus three c alpha plus d is equal to zero. और एक क्या आएगा आपका? Three a alpha square plus six b alpha plus three c is equal to zero. Clear हो गया? अब ये थेरा है क्यूबिक और ये थेरा इसका डिग्री कितना है थ्री, इसका डिग्री कितना है टू है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको रिड्यूस करता हूँ, है ना, ये जो थर्ड डिग्री है इसको मैं रिड्यूस करता हूँ। कैसे करूंगा देखो, अगर मैं बोलूँ इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो इसको, इसको मैं लिख सकता हूँ a alpha into alpha square plus three b alpha square plus three c alpha plus d is equal to zero. क्या मैं लिख सकता हूँ इस तरीके से? और इससे ना मैं अल्फा स्क्वायर निकाल लेता हूँ। देखो इंप्लाइज that alpha square कितना होगा, देखो alpha square is equal to minus six b alpha minus three c divided by how much, three a. ठीक है, अब इस अल्फा स्क्वायर को ना मैं यहाँ पे पुट करता हूँ तो क्या हो जाएगा, देखो a alpha into alpha square को पुट करो minus six b alpha minus three c by three a. आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा कि सर आपने ऐसा क्यों किया, just because I need to find a condition. और कंडीशन किसके टर्म्स में आएगा, आपके इसके कोफिशिएंट के टर्म्स में आएगा, a three b three c three d, मतलब ए बी सी डी जो रिलेशन आएगा वो तो ए बी सी डी के टर्म्स में ही आएगा ना, अल्फा के टर्म्स में थोड़ी आएगा, अल्फा तो मैंने लिया है, है ना। तो ए बी सी डी के टर्म्स में मुझे एक रिलेशन चाहिए, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, बेसिकली एलिमिनेट कर रहा हूँ चीजों को, है ना। तो मैं क्या करूंगा, देखो मैं दोनों इक्वेशन से अल्फा को एलिमिनेट करना चाहता हूँ, बेसिकली मैं इन दोनों इक्वेशन से अल्फा को एलिमिनेट करना चाहता हूँ, and this is one simplification technique. ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, three b alpha square plus three c alpha plus d is equal to zero, है ना। इसको देखो कितना हो जाएगा ये, अगर मैं इसकी बात करूं तो ये कितना हो जाएगा, देखो this will be, this will be, देखो ए और ए कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे भी आपका कैंसिल होगा, minus two b alpha minus c ना, minus two b alpha minus c, तो ये हो जाएगा आपका, ये ए और ये कैंसिल, ये ए और ये कैंसिल, और ये हो जाएगा आपका माइनस टू दिस वन। ठीक है, तो इसको आप लिख सकते हो minus two b alpha square minus two b alpha square, और ये हो जाएगा आपका minus c, right, this will be what, minus c, तो minus c alpha, minus c alpha plus three b alpha square plus three c alpha plus d is equal to zero. ये आ गया आपके पास में। इसको आप क्या करोगे, देखो आप minus two b alpha square और थ्री बी अल्फा स्क्वायर, तो ये हो जाएगा बी अल्फा स्क्वायर। ठीक है, minus c alpha plus three c alpha मतलब plus two c alpha plus d is equal to zero. Clear हो गया। तो मेरे पास ना दो इक्वेशन है, देखो क्या क्या दो इक्वेशन है। एक इक्वेशन तो मेरे पास ये है, एक इक्वेशन मेरे पास ये है।
ठीक है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसको मैं नीचे कहीं पे पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, ये एक मेरे पास इक्वेशन है। नेक्स्ट मेरे पास एक ये इक्वेशन है, ठीक है, एक मेरे पास ये इक्वेशन है। तो इसको भी मैं क्या करता हूँ, कॉपी करता हूँ और नीचे यहाँ पे क्या करता हूँ, देखो पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, इसको भी मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया। ठीक है, ये हो गया मेरा इक्वेशन वन, ये मेरा हो गया इक्वेशन वन जो मुझे पहले मिला, और ये मुझे सिंप्लीफाई करके इक्वेशन टू मिला। क्लियर हो गया। अब मुझे करना क्या है, करना तो भाई अल्फा एलिमिनेट करना है। Our objective is to eliminate alpha. Alpha को कैसे एलिमिनेट करूंगा मैं, देखो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करूंगा तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड या तो होगा ही क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कैसे हो जाएगा, देखो अल्फा स्क्वायर बाय क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन हम लोग क्या करते हैं, अगर कोई भूल गया होगा तो स्कूल की बातें याद दिला देता हूँ। क्लास नाइन टेन में आप पढ़ते हो, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन में क्या करते हो आप, कोफिशिएंट को लिखते हो थ्री ए और बी, यहाँ पे कितना हो जाएगा सिक्स बी और टू सी, यहाँ पे कितना हो जाएगा थ्री सी डी, फिर आप उसको रिपीट करते हो तो थ्री ए डी। अगर ये भूल गए होगे ना, सच बता रहा हूँ, मतलब एकदम धुरंधर लोग हो आप फिर तो, है ना, ये स्कूल में सिखाया जाता है method of elimination, method of cross multiplication, method of substitution, different methods of finding the solution of a linear equation, आपको स्कूल में पढ़ाया जाता है ये। ठीक है, चलो तो अगर मैं इसके बारे में बात कर लूं अभी, है ना, इसके बारे में मेरा हो गया ये। ठीक है, तो अगर मैं अल्फा स्क्वायर की बात करूं तो अल्फा स्क्वायर क्या होता है, दिस माइनस दिस, है ना, दिस माइनस दिस। तो क्या लिखोगे देखो, six B D, six B D minus six C square, यही होगा, माइनस सिक्स सी स्क्वायर। ठीक है, three A B, six B, two C, three C D, three A B. ठीक है, इज इक्वल्स टू अल्फा के साथ में क्या लिखोगे, is equals to, is equals to alpha के साथ में क्या लिखोगे, देखो अल्फा के साथ में three B C minus three A D, मतलब दिस माइनस दिस। ठीक है, इज इक्वल्स टू, ये तो कांस्टेंट है, कांस्टेंट के लिए हम वन लिखते हैं, नीचे में क्या लिखेंगे six A C minus minus six B D. Clear हो गया, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। चलो इसको मैं अब कैसे लिख सकता हूँ, देखो, है ना, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, देखो इसको मैं लिख सकता हूँ implies that alpha square by two B D minus six C square is equals to alpha by B C, sorry two B D minus two C square, B C minus A D is equals to one by, ये कितना हो जाएगा two A C minus two B D. Clear हो गया, डन। यहां से मैं क्या लिख सकता हूं, देखो अगर मैं इन दोनों की बात करूं, इन दोनों की बात है ना, तो अल्फा कितना हो जाएगा, अल्फा हो जाएगा आपका B C minus A D by कितना, two times of A C minus B D. Clear हो गया। अगर मैं इन दोनों की बात करूं, है ना, अगर मैं इसकी और इसकी बात करूं, ठीक है, तो अल्फा स्क्वायर कितना होगा मैंने देखो alpha square, alpha square will be equals to, है ना, two times of B D minus C square divided by two times of A C minus B D. Clear हो गया, डन। ये टू और टू तो कैंसिल हो गया भाई, है ना। तो देखो alpha square is equal to this है, बट अल्फा का वैल्यू कितना है, दिस है, तो मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे, इंप्लाइज that अल्फा का वैल्यू पुट करो यहाँ पे, BC minus AD, BC minus AD divided by two times of AC minus BD, है ना, इसका स्क्वायर हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, BD minus C square by AC minus BD. Clear हो गया। अब ये कितना आएगा देखो, implies that BC minus AD square और ये हो जाएगा आपका फोर, और ये और ये कैंसिल भी होगा तो ये हो जाएगा AC minus BD और ये कितना हो जाएगा आपका BD minus C square, ठीक है। तो therefore BC minus AD whole square is equals to कितना आ जाएगा, four into AC minus BD and BD minus C square. Clear? So this is your condition, this is your condition. ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। तो आपको जो क्वेश्चन दिया गया था, कौन सा क्वेश्चन, दिस वन, आपको जो ये क्वेश्चन दिया गया था, है ना, आ गया, find the condition that the equation this, इस इक्वेशन का दो रूट इक्वल होगा, इस इक्वेशन का दो रूट इक्वल तभी होगा जब एबीसीडी के बीच में ये रिलेशन एग्जिस्ट करेगा। यही तो होता है मैथ्स का ब्यूटी, ये, ये एबीसीडी के बीच में ये रिलेशन जब एग्जिस्ट करेगा तभी आप बोल सकते हो कि जो इक्वेशन दिया गया उसका दो रूट इक्वल होगा, एल्स इक्वल नहीं होगा। तो देख रहे हो क्वेश्चन क्या है, कंसेप्ट क्या लग रहा है, आंसर क्या आ रहा है। एग्जाम में पूछ दिया जाएगा आपसे, ऐसे चार ऑप्शन होंगे, आपको बताना होगा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। दिस इज कॉल्ड कंसेप्ट, है ना, इसको कहते हैं कंसेप्ट। इसीलिए मैं बच्चों को बोलता हूँ यार जेईई का एक हाइप क्रिएट किया जाता है, no doubt it is a prestigious exam, अच्छा एग्जाम है, लेकिन हाँ चैलेंजिंग इसलिए बनता है क्योंकि कम टाइम में क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। ऐसा नहीं कि जेईई का क्वेश्चंस टफ होते हैं, अगर किसी को सफिशिएंट टाइम मिले तो कोई भी कर लेगा, लेकिन उतने कम टाइम में अगर उतने क्वेश्चंस को बनाना है तो आपको इतना कंसेप्ट होना पड़ेगा, है ना। इसीलिए देखो टीचर्स तो बहुत फटाफट बना लेते हैं, जो जेईई के लिए अच्छे से ट्रेन करते हैं बच्चों को तो फटाफट बना लेते हैं। क्यों? क्योंकि वो जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं मैथ्स ही पढ़ा रहा हूँ अभी, तो मेरे को मैथ्स में तो पूरा ग्रिप है ना, अब मुझे फर्क नहीं पड़ता कि उसमें क्या क्वेश्चन आ रहा है, आई कैन सॉल्व इट, मतलब more than 95% question I can solve it at least, है ना। तो उसी तरीके से इतना डिटेल में अगर आप सारे कंसेप्ट को ग्रैब करके रखोगे, जेईई वाले कुछ भी क्वेश्चन पूछे आपसे बन जाएंगे क्वेश्चन, है ना। क्या बोला मैंने, जेईई वाले आपसे कुछ भी क्वेश्चन पूछे गारंटीड है बन जाएगा, तो आपको थोड़ा भी टेंशन नहीं होगा, घबराना नहीं है, मस्त वे में सारे आंसर आप निकाल लोगे, ठीक है।
डन। तो ये रहा हमारा ये वाला क्वेश्चन, ये वाला कंसेप्ट हमने कवर कर लिया। अब जो हम आगे बढ़ के नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं उसमें हम लोग बात करने वाले हैं कि आपके पास में अगर कोई इक्वेशन दिया गया है उसका रूट आपको नहीं पता है, उसका एग्जैक्टली रूट क्या आपको नहीं पता, बट आपको अगर फाइंड करने के लिए दिया जाए find the sum of kth power of the roots. क्या बोला मैंने? Find the sum of kth power of the roots. Let's say एक क्यूबिक इक्वेशन है तो उसके रूट्स क्या क्या होंगे, alpha beta gamma let's say, ठीक है। अगर मैं आपको बोल दूं कि without even calculating alpha beta gamma find the value of alpha to the power 10 plus beta to the power 10 plus gamma to the power 10, तो आप कैसे निकालोगे उसको, क्या टेक्निक यूज करोगे, है ना। तो उसके बारे में भी हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलो फिर इस कॉन्सेप्ट को स्टार्ट करते हैं, ओके। अच्छा, तो एक काम करते हैं, इस कंसेप्ट को स्टार्ट करने से बेटर है मैं सोच रहा हूं क्या इस लेक्चर को यहीं पे रख देता हूं एंड इसके बाद का जो लेक्चर होगा उसको मैं सेपरेट बनाऊंगा जहां पे मैं बात करूंगा how to find the sum of kth power of the roots, ठीक है। तो ये जो टॉपिक आज का जो रहा उसमें बस हम लोग ने किसके बारे में बात किया, अगर आपको एफ ऑफ एक्स दिया गया है तो आप f of x plus h कैसे निकालोगे, एफ ऑफ एक्स के रूट्स और f of f dash x के रूट्स के बीच में क्या रिलेशन है, तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ चीजों के बारे में हमने बात किया। तो हम इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें मैं स्पेसिफिकली बात करने वाला हूं कि sum of kth power of roots आप कैसे निकालोगे without even actually knowing the roots, okay. चलो फिर thank you so much, love you all, see you in the next class. अगर आपको लेक्चर अच्छा लग रहा है तो चैनल को हमारे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और अपने फ्रेंड्स तक जबरदस्त तरीके से शेयर करना, ओके। चलो फिर थैंक यू सो मच।